Hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to another makeup tutorial. So guys, आज का ये लुक है haldi makeup look, जिसे आप अपनी हल्दी फंक्शन में क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एंड एलिगेंट लुक है गाइस, कोई भी तामझाम नहीं है, बहुत ही सिंपल सा ये लुक मैंने क्रिएट किया है गाइस। आज के इस वीडियो में आपको ये मेकअप लुक देखने को मिलेगा, तो आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि आपको ये लुक कैसा लगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो हाय गाइस, अगेन आप देख सकते हैं मेरा फेस। सबसे पहले मैं अपने लिप्स को हाइड्रेट करूंगी और हाइड्रेट करने के लिए निविया का लिप बाम लगाऊंगी। Then उसके बाद प्लम का green tea toner, toner apply करना मस्ट है गाइस मेकअप से पहले, तो ये अप्लाई कर लिया मैंने। Then उसके बाद ये प्लम की डे लाइट सनस्क्रीन है, जिसे अप्लाई करना बेहद ज़रूरी है। आप सभी को पता है कि फेस को मॉइस्चराइज प्रेप करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये अच्छे से मैंने सनस्क्रीन अप्लाई कर ली है। Then उसके बाद मैं यहाँ पर लगाऊंगी प्लम का chamomile white tea sheer day cream है गाइस। ये फेस को मैटिफाइंग कर देती है, प्लस साथ ही साथ ये फेस को मॉइस्चराइज भी करती है एंड बहुत अच्छा सा ग्लो देती है फेस पर। तो आप देख सकते हैं अप्लाई करने के बाद मेरा फेस। Then उसके बाद यहाँ मैं NY Bae का newly launch primer and concealer, जो कि दोनों ही साथ में है, वो अप्लाई कर रही हूँ अपने फेस पर। ये बहुत ही अच्छा कलर करेक्टिंग प्राइमर है गाइज, आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर का है एंड ये आपके जितने भी अनइवन स्किन टोन है उसको प्रॉपर कर देगा, इवन कर देगा। Then उसके बाद मैं यहाँ NY Bae का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। जहाँ भी मुझे अपने फेस पर हाईलाइटिंग एरिया चाहिए वहाँ पर, अपनी आईज़ की लिड पर, क्योंकि मुझे आई शेडो अप्लाई करना है। Then जहाँ जहाँ भी मुझे कंसीलर की ज़रूरत है वहाँ। गाइस इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो भी प्रोडक्ट मैं आज की मेकअप वीडियो में यूज़ कर रही हूँ। सो, यहाँ पर मैंने अप्लाई कर लिया। Then एक वेट स्पॉन्ज की हेल्प से मैं ये कंसीलर को मिक्सअप कर लूँगी। गाइज़ यहाँ पर मैं कोई भी फाउंडेशन अप्लाई नहीं कर रही हूँ, ये बहुत ही सिंपल मेकअप लुक होने वाला है, कोई भी तामझाम नहीं होगा, इसलिए यहाँ कोई भी फाउंडेशन अप्लाई नहीं कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं बिना फाउंडेशन ही मेरे फेस पर एक अच्छा सा ग्लो आ गया है। Then अपने फेस को सेट करने के लिए यहाँ मैं Maybelline New York Fit Me का ये कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से, ताकि मेरा फेस बिल्कुल भी कीकी ना लगे। जहाँ जहाँ भी मुझे ज़रूरत है मैं वहाँ अप्लाई कर ले रही हूँ अच्छे तरीके से। Then उसके बाद अपने आईब्रोज़ को फिल इन करने के लिए सबसे पहले मैं स्पूली की हेल्प से अपनी ब्राउज़ को कॉम कर ले रही हूँ। Then उसके बाद मैक का ये ब्राउ पेंसिल, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है एंड ईजी है लगाना, अप्लाई कर ले रही हूँ अपने आईब्रोज़ पर। Then उसके बाद अगेन मैं स्पूली की हेल्प से आईब्रोज़ को कॉम किया है। उसके बाद यहाँ मैं NY Bae का nine in one eye shadow palette में से ये लाइट पीच कलर लेकर अपनी क्रीज लाइन पर सेट कर रही हूँ as a transition shade and बहुत ही धीरे धीरे बिल्ड करना है गाइज इसे। एंड मैं तब तक इसे अप्लाई करूँगी अपनी आइज़ पर जब तक मुझे एक अच्छा खासा ट्रांजिशन शेड मिल नहीं जाता। तो आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा शेड आ गया है मेरी आईलिड पर।
अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ मैं, बहुत स्लो स्लो मोशन में आ, कर लिया है। देन उसके बाद एक ब्लैक शेड लेकर मैं अपनी आउटर वी को एनहेंस कर रही हूँ ताकि हल्का सा डायमेंशन मेरी आईलिड को मिल जाए एंड मेरी आईज़ थोड़ी सी बोल्ड लगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर ये ब्लैक शेड लेकर अच्छे से अपनी आउटर व्यू को एनहेंस कर रही हूँ, देख सकते हैं धीरे धीरे। एंड उसके बाद एक क्लीन ब्रश की हेल्प से मैं कलर्स को मिक्सअप कर ले रही हूँ दोनों आईज़ पर बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि अगर कलर्स मिक्स नहीं होंगे तो आई शेडो अच्छा नहीं लगेगा। देन उसके बाद एक ऑरेंज कलर लेके मैं अगेन अपने क्रीज लाइन पर as a transition shade apply कर रही हूँ, थोड़ा सा ब्राइट करने के लिए अपनी आईलिड को। तो देख सकते हैं ये मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया। देन उसके बाद ये ग्लैम ट्वेंटी वन के आई शेडो पैलेट में से एक गोल्डन शेड लेकर मैं अपनी half of the lid apply करूँगी, क्योंकि ये haldi makeup look है तो थोड़ा तो ग्लिटरी बनता है गाइस। सो मैं अपनी हाफ वाटर सो मैं अपनी हाफ लिड पर इसे अप्लाई कर ले रही हूँ फिंगर की हेल्प से। शिमरी और ग्लिटर आई शेडो हाथ की हेल्प से बहुत अच्छे से लगते हैं। देन उसके बाद क्लीन ब्रश की हेल्प से मैं उसे मिक्स कर लूँगी दोनों आई लिड पर। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से इन्हें मिक्सअप कर लिया है ताकि कहीं भी हाश ना रह जाए। देन उसके बाद सेम पैलेट में से एक ब्लू शिमरी शेड लेकर अपनी आउटर वी पर प्लेस कर रही हूँ, क्योंकि मेरी जो साड़ी है उसकी बॉर्डर में डार्क ब्लू कलर है, सो इससे थोड़ा सा वो शेड निकल कर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं मेरी आईज़ का जो आउटर वो जो आउटर वी है वो किस तरह से दिख रहा है। देन उसके बाद क्लीन ब्रश की हेल्प से सारे कलर्स को मिक्सअप कर लूँगी मैं। देन उसके बाद यहाँ ग्लैम ट्वेंटी वन का आ, काजल ले रही हूँ। इंडियन फेस्टिव हो या इंडियन वेडिंग सीज़न हो और काजल के बिना तो लुक कंप्लीट ही नहीं हो सकता। देन उसके बाद यहाँ मैं ब्लू हेवन का लाइनर अप्लाई कर रही हूँ, एक स्मॉल विंग क्रिएट कर रही हूँ मैं अपनी आईज़ पर और अच्छे से लाइनर को अप्लाई कर लिया मैंने दोनों आईज़ पर। देन यहाँ पर ब्लू हेवन का ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा मस्कारा है गाइज एंड इससे आपकी लैशेज़ को वॉल्यूम मिल जाती है। Upper and lower water line दोनों पर अप्लाई कर रही हूँ मैं इस मस्कारा को, आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से, इन दोनों में डिफरेंस दिख जाएगा। देन उसके बाद ये NY Bae का newly launch sunset skyline blush apply कर रही हूँ अपने चीक्स पर, बहुत ही हल्का ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। देन उसके बाद ये गोल्डन शेड लेकर मैं अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर रही हूँ, ये भी बहुत ज़रूरी है गाइज। देन उसके बाद यहाँ पर मैं Stay Quirky का ये हाईलाइटर ले रही हूँ, हाईलाइटर प्लस एलिमिनेटर, ये बहुत ही अमेजिंग है गाइज एंड इसे अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो आप देख सकते हैं ग्लो मेरे चेहरे पर इसे अप्लाई करने के बाद, तो मैंने फिंगर की हेल्प से ही इसे सेट कर लिया है। देन उसके बाद आती है लैशेज़ की बारी, जो कि मैंने ऑफ कैमरा लगा लिया है अच्छे तरीके से। गाइस अब बारी आती है लिप्स की, तो लिप्स को आउटलाइन करने के लिए यहाँ पर मैं पिंक कलर का लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ, अपने लिप्स को शेप दे रही हूँ। देन यहाँ पर मैं NY Bae की ये मिनी लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ अपने लिप्स पर। ये बहुत ही प्यारा वेलवेटी मैरून कलर का शेड है गाइस एंड देख सकते हैं लिपस्टिक लगाने के बाद पूरा लुक ही चेंज हो गया है। तो मैं इसे अच्छे से अपने लिप्स पर अप्लाई कर लूँगी। ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल एंड अमेजिंग लिपस्टिक है गाइस, देख सकते हैं। देन ये मेरा लुक हो गया कंप्लीट।
सो गाइज़ ये मैंने बना लिया हेयर स्टाइल एंड कैरी कर ली है साड़ी। तो कैसा लग रहा है आपको मेरा ये लुक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए गाइज़। एंड अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को हिट कर दें। एंड अगर आप मेरा ये हेयर स्टाइल वाला लुक देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। सो गाइज़ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।